आपको मैं बताने जा रहा हूं पढ़ाई करने के कुछ बहतरीन टिप्स फ्रेंड्स इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दू कि अगर हमारे यूटूब चैनल लोटस एरवेद इडिया को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो फ्रेंड्स तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्यूंकि हम इसी चैनल के माध्यम से औस्दियों की वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिन्हें आप इस्तमाल कर अपने जीवन में स्वस्थ रह सकते हैं जी हाँ अगर आपको एक्जाम में अच्छे माक्स लाने हैं तो आपको पढ़ाई के लिए एक रूटीन बनाना होगा और उसे अश्प्रेकली फॉलो करना होगा और आपको ये रूटीन एक्जाम के समय नहीं बनाना चाहिए बलकि पहले से ही बना लेना चाहिए और उसे फॉलो करना चाहिए और अगर आप क्लास पहले या दूसरे अस्थान पर आते हैं तो आपने परसेंटेज बढ़ाने के लिए आपको गहन अध्यन की जरूरत होगी आपको अच्छे राइटर की किताबें बढ़नी चाहिए जिसमें विश्वसनिये तथ्या दिये हुए होँ आपको अपना एक अच्छा सा नोट्स तयार करना चाहिए ताकि एक्जाम के समय आप महत्वपून तत्यों को आसानी से एक नजर में देख सकें पूरी किताब पलटने की जरूरत ना पढ़े आपने जो भी पढ़ा है उसे बार बार लिख कर दोराते रहें हर दिन पढ़ने के अलावा मनुरंजन के लिए भी प्रयाप्ट समय दें याद रखें जितनी भी देर पढ़ें एक अगरता से पढ़ें क्योंकि एकागरता के बिना ज्यादा सफलता नहीं पाई जा सकती है परिकशा के नाम से ना डरें प्रयाप्त निंद लें प्रयाप्त निंद लिए बीना आप कोई भी काम अच्छे से नहीं कर सकते खास तोर पर पढ़ाई के लिए अच्छी निंद बहुत जरूरी है एक्जाम हॉल में हमेशा समय से पहले पहुचें ताकि आप समय से परिक्षा लिखना शुरू कर सकें परिक्षा में पहले उन प्रश्णों को बनाएं जिनें आप अच्छे से जानते हैं हाट क्वेस्चन्स को बाद में बनाएं सैल्फ एस्टडी आपकी छमता को बढ़ाता है परिक्षा से पहले ऐसी गौसिप ना करें जिससे आपको अनावश्यक रूप से तनाव हो जाए क्योंकि आप विद्यार्थी हैं इसलिए आपको विद्यार्थी की तरह ही सयमित जीवन व्यतित करना चाहिए तभी आप एक सफल विद्यार्थी बन सकते हैं और जीवन में सफलता पा सकते हैं और याद रखें आज की तारिक में खुद को हर दिन अपडेट करते रहना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है याद रखें आपका मुख्य काम पढ़ाई है इसलिए आपको पढ़ाई पर ही ज़्यादा ध्यान देना चाहिए तो ये थे फ्रेंड्स पढ़ाई करने के कुछ बहतरिन टिप्स अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें क्यूंकि फ्रेंड्स मैं आपको इसी चैनल के माद्यम से आपके हेल्ड से समंदित वो सारी जानकरिया लेकर आता हूँ जिससे आप यूज कर अपना इलाज खुद कर सकते हैं और इसका भरपूर लाब उठा सकते हैं दोस्तों फ्रेंड्स आप अपना बहमुल्य सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में लिकर भेज सकते हैं दोस्तों और साथ साथ बीमारियों से समंदित सवाल भी हमसे पूछ सकते हैं हम उसका जवाब जरूर देंगे तो स्वास्त रहिए खुश रहिए धन्यवाद खैंके दोस्तों